Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 23 ऑफ दिसंबर के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो Pdf है वो आप लोगों को मिल जाएगा Telegram group से logicpathshala16, जिसका लिंक हमने आपको दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चले फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं मोटिवेशन कोट से। It's a slow process but quitting won't speed it up. तो स्लो प्रोसेस क्यों ना हो, देखिए जब भी हम कोई काम कर रहे हैं तो हम उस काम को चाहे धीरे-धीरे ही क्यों ना करें, तो कहीं ना कहीं अगर हम उस काम को कर भी रहे हैं तो हम उसे कंप्लीट ज़रूर करेंगे। लेकिन अगर आपने क्विट कर दिया तो क्या उससे आपके काम में तेज़ी आएगी? नहीं। तो किसी भी काम को छोड़े ना, धीरे-धीरे उस काम में प्रोसेस उसको में आगे बढ़ते रहें, कुछ ना कुछ नया सीखते रहें और अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुँचें। तो चलिए बात करते हैं आज के इम्पॉर्टेंट डे से। तो 23 दिसंबर को एक इम्पॉर्टेंट डे होता है, राष्ट्रीय किसान दिवस, नेशनल फार्मर्स डे जो है ये मनाया जाता है कब? 23 दिसंबर को। इस दिन देखिए ऑनर किया जाता है फार्मर्स को, उनका जो हार्डवर्क है उसको सम्मान की, सम्मानित किया जाता है। सबसे पहली बार 2001 में ये दिन, अ, जो है इसको मनाया गया था सबसे पहली बार, और ये दिन कमेमोरेट करता है the birth anniversary of former prime minister Chaudhary Charan Singh. Chaudhary Charan Singh ji की जयंती मनाने के लिए पहली बार 2001 में, 2001 में जो है ये दिन सेलिब्रेट किया गया था। तो किसान दिवस याद रखिएगा फ्रेंड्स, कब मनाया जाता है? 23 दिसंबर को। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पहला क्वेश्चन है, Tibetan spiritual leader Dalai Lama has inaugurated the 3 day international Sangha forum 2023 in which city? तो दलाई लामा जो कि तिब्बत के आध्यात्मिक नेता हैं, उन्होंने किस शहर में 3 दिन का अंतर्राष्ट्रीय संघ फोरम जो है इसका उद्घाटन किया है? तो फ्रेंड्स कौन से शहर में किया? आंसर इज बोध गया। बोध गया कहाँ पे है? ये शहर है लोकेटेड बिहार स्टेट में, और यहीं पर इस इंटरनेशनल सांगा फोरम को इनॉग्रेट किसके द्वारा किया गया? इस तरह से भी क्वेश्चन को याद रखिएगा फ्रेंड्स। ये जो इवेंट था इसमें देखिए डिस्कस क्या-क्या किया गया अमंग मॉन्क्स के बारे में, नन या फिर जो भिक्षु स्कॉलर्स हैं उनके बारे में जो है यहाँ पे डिस्कस किया गया। The delve into the profound teaching of Buddhism, जो कि बुद्धिज्म की जो टीचिंग है उन पर देखिए हाईलाइट उनको करते हैं। तो इनके बारे में जो है इस प्रोग्राम में पूरी चर्चा रहेगी और 3 दिन तक ये जो है सेलिब्रेट किया जाएगा। कहाँ? बोध गया, बिहार में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, scientist discovered volcanic activity over a plain called the Elysium Planitia, it is located in which planet. तो अभी देखिए वैज्ञानिकों ने जो है एलिसी, एलिसीनियम प्लेनिटिया जो है एक प्लेन है, एक मैदान है, उस पर अभी वॉल्केनिक एक्टिविटी की खोज की है और ये कौन से प्लैनेट पे स्थित है? तो ये है फ्रेंड्स कौन से प्लैनेट पे? मार्स प्लैनेट पे। मार्स प्लैनेट को ऑल्सो रेड प्लैनेट भी इसको कहा जाता है। तो यहाँ पर ये, अ, जो है वॉल्केनिक एक्टिविटी अभी साइंटिस्ट के द्वारा डिस्कवर की गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है क्योंकि फ्रेंड्स ये इससे पहले जो एक्टिविटी हुई थी वो 120 मिलियन ईयर्स पहले हुई होगी, ऐसा जो है साइंटिस्ट की रिसर्च से पता चला है। और अब की बार फिर से यहाँ पे वॉल्केनिक एक्टिविटी हुई। एलिसीनियम प्लान-, प्लेनिटिया जो है ये यंगेस्ट वॉल्केनिक टेरेन है मार्स के ऊपर and its study will help in a better understanding of Mars. और इसके, अ, जो है स्टडी से, ये जो वॉल्केनिक टेरेन है, जो ज्वालामुखी क्षेत्र है, इसकी स्टडी से मंगल ग्रह को और अधिक बेहतर समझने में भी मदद मिलेगी। तो ये एक्टिविटी कहाँ पे हुई है याद रखिएगा फ्रेंड्स, मार्स प्लैनेट पे। अच्छा फ्रेंड्स, इंडिया का भी एक मार्स मिशन था, उसका नाम आपको याद होगा, शॉर्ट में उसे कहते हैं मॉम, यानी मार्स ऑर्बिटर मिशन। और ये जो मिशन था ये कब देखिए इसको लॉन्च किया गया था, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर 2014 में ये मिशन लॉन्च हुआ था, मतलब 2013 में देखिए लॉन्च हो गया था। अ, ये मिशन जो था फिफ्थ ऑफ नवंबर 2013 में याद रखिएगा ये लॉन्च किया गया था इसरो के द्वारा, यहाँ पे याद रखेंगे 2013। अगला क्वेश्चन है देखिए, by which year does the government of India aim to increase the nuclear power capacity from 7480 megawatt to 22,480 megawatt. तो सरकार ने जो है लक्ष्य कब तक के लिए रखा है कि जो हमारी जो परमाणु ऊर्जा क्षमता है उसे 7480 मेगावाट से बढ़ाकर कितना करना है, 22,480 मेगावाट। और इसके लिए जो लक्ष्य रखा है वो रखा है 2032 तक। अच्छा फ्रेंड, बात यहाँ पे करें न्यूक्लियर पावर की, तो न्यूक्लियर पावर एक क्लीन और environment friendly base load source है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का, जो कि अवेलेबल रहता है twenty four into seven. Expansion of nuclear power capacity will help in the country's energy transition. तो परमाणु ऊर्जा क्षमता जो है इसके विस्तार से 2070 तक जो हमने टारगेट रखा है नेट ज़ीरो इकोनॉमी या शुद्ध शून्य अर्थव्यवस्था का, उसके लक्ष्य को पूरा करने के लिए कंट्री की जो एनर्जी ट्रांजिशन है, जो ऊर्जा परिवर्तन है, उससे भी जो है यहाँ पे मदद मिलेगी। तो जो न्यूक्लियर पावर को एक्सपेंड किया जा रहा है इससे काफ़ी कंट्री को हेल्प मिलने वाली है।
अगला क्वेश्चन देखिए friends, ministry of textile launched the Pat Mitra application for dash. So friends, बात करते हैं कि कपड़ा मंत्रालय ने किसके लिए पाट मित्रो जो एप्लीकेशन है ये लॉन्च की है। तो ये एप्लीकेशन लॉन्च की गई है जूट फार्मर्स के द्वारा। एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जो पाट मित्रो एप्लीकेशन है इसे किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। सो ऐसे भी याद रखिएगा मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल। फ्रेंड्स, ये जो एप्लीकेशन देखिए इसे लॉन्च किसने किया है? रचना शाह, जो कि असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं टेक्सटाइल मिनिस्ट्री में, इन्होंने इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया। इस मोबाइल एप्लीकेशन को डेवलप किया है jute corporation of India limited ने। इसमें देखिए एक तरीके से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी जो लेटेस्ट एग्रोनॉमिक प्रैक्टिसेस और एमएसपी है, मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस होंगे उनके बारे में। फार्मर सेंट्रिक स्कीम जैसे कि जूट से रिलेटेड जो भी फार्मर्स के लिए स्कीम होंगी, वेदर फॉरकास्ट, उन सभी के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी इस एप्लीकेशन के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, former chair of the National Commission for Women and Padma Bhushan awardee doctor V Mohini Giri passed away recently. तो अभी देखिए फ्रेंड्स, वी मोहिनी गिरी जो है इनका निधन हुआ। ये कौन थी? तो ये भी याद रखिएगा, जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है उनकी फॉर्मर चेयरमैन, पूर्व अध्यक्ष थी। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछा है कि उन्हें कौन से ईयर में पद्म भूषण अवार्ड रिसीव हुआ था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे राइट आंसर है उन्हें 2007 में, 2007 में मिला था पद्म भूषण अवार्ड। उन्होंने देखिए अपना वॉर विडोज़ जो एसोसिएशन है इसकी शुरुआत की थी 1972 में, जब इंडिया पाकिस्तान का युद्ध हो गया था 1971, उसके बाद इन्होंने वॉर विडोज़ एसोसिएशन की शुरुआत की थी। इसे ज़रूर ध्यान रख लीजिएगा, पूछ सकते हैं। और ये तो इम्पोर्टेंट होगा ही कि पद्म भूषण अवार्ड उन्हें कब मिला, 2007 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, who has won the election for the new president of the wrestling federation of India. So friends, बात करते हैं भारतीय कुश्ती महासंघ के नए जो अध्यक्ष हैं ये कौन बने हैं। सिंपल याद रखेंगे, न्यू प्रेसिडेंट बने हैं अब संजय सिंह। तो संजय सिंह जो है उन्होंने रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए प्रेसिडेंट के लिए जो इलेक्शन है वो जीत लिया है। उनको 40 वोट्स मिले थे इस इलेक्शन में और इन्होंने सक्सीड किसे किया है, बृजभूषण शरण सिंह की जगह पर ये अपॉइंट हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, UNESCO has awarded the highest honour the award of excellence to Ramgarh gate and Ramparts in dash. तो यूनेस्को ने अभी किस राज्य में जो रामबाग गेट है देखिए और जो, अ, एक तरीके से रा-, रामपार्ट्स उनको सर्वोच्च सम्मान जो कि है अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस उत्कृष्टता पुरस्कार इससे सम्मानित किया है। तो रामबाग जो गेट है ये कहाँ पे लोकेटेड है, याद रखिएगा फ्रेंड्स पंजाब में। और किसने ऑनर किया है इसे, यूनेस्को ने।
यूनेस्को ने देखिए अवार्ड ऑफ मेरिट भी दिया है, ये भी याद रखना है साथ में। और अवार्ड ऑफ मेरिट जो है वो तीन प्रोजेक्ट्स को दिया गया है, जिसमें इंक्लूड है गुरुग्राम में located church of Epiphany, Haryana and Bikaner house of Delhi. Delhi में जो बीकानेर हाउस है, तो तीन परियोजनाओं को अवार्ड ऑफ मेरिट दिया गया है किसके द्वारा? याद रखेंगे फ्रेंड्स, यूनेस्को के द्वारा। यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है? United Nation Educational Scientific and Culture Organization. UNESCO की स्थापना हुई थी फ्रेंड्स नवंबर 1945 में। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से याद रखिएगा कि इसका हेडक्वार्टर एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछते हैं, तो हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस, फ्रांस में। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been awarded Bhutan's National Order of Merit gold medal for her distinguished services to the country? तो देश के प्रति उनके विशिष्ट सेवाओं के लिए भूटान का जो National Order of Merit gold medal है, अभी इस मेडल से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये मेडल दिया गया है डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह को। सो डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह को अवार्ड मिला है Bhutan National Order of Merit gold medal. कौन है ये? तो doctor Poonam Khetrapal Singh first women regional director हैं W H O South East Asia region की। उन्होंने देखिए भूटान में 2014 से 2024 तक जो है जो हेल्थ केयर लीडरशिप रही है उसमें उनका काफ़ी जो है इम्पोर्टेंट रोल रहा। ऑल्सो देखिए इन्होंने भूटान में कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन की कंट्रीब्यूशन में भी काफ़ी मदद की थी और इसी के लिए उनको ये जो गोल्ड मेडल है इससे सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स बात करते हैं अब रिसेंट के कुछ और इम्पोर्टेंट अवार्ड्स के बारे में। तो देखिए अभी प्रेस्टीजियस इंटरनेशनल डॉक्टरेट अवार्ड मिला डॉक्टर नितिन मोहन लाल को। नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड 2023 मिला रिलायंस निप्पन लाइफ इंश्योरेंस को। विजनरी लीडर आइकन 2023 का अवार्ड मिला श्रीनिवास नाइक धारावत को। मिस इंडिया यूएसए 2023 का टाइटल जीता इंडियन अमेरिकन रिजुल मैनी ने। और फ्रेंड्स बात करें मिसेस इंडिया यूएसए 2023 का किसने जीता? स्नेहा नाम्बियार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Indian Space Research Organisation has been awarded the Leif Erikson Lunar Prize for which mission? तो इसरो को अभी किस मिशन के लिए लीफ एरिक्सन जो चंद्र पुरस्कार है इससे सम्मानित किया गया है? तो इसरो को ये ऑनर मिला है उनके मिशन चंद्रयान थ्री के लिए। चंद्रयान थ्री जो था ये सक्सेसफुल मिशन रहा था जिसने मून के साउथ पोल पर सक्सेस जो है सक्सेसफुली लैंड किया था। और इसने लैंड कब किया था? 23 अगस्त को। इसलिए अब से हर साल जो है तेईस अगस्त को मनाया कौन सा दिन जाएगा? नेशनल स्पेस डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाएगा हर एक साल इस दिन को कमेमोरेट करने के लिए। और इसी मिशन के लिए इसरो को मिला है लीफ एरिक्सन ल्यूनर प्राइज।
सो पहली बार है इसरो को जो कि ये अवार्ड उन्हें रिसीव हुआ है। इसरो के बिहाफ से ये अवार्ड किसने रिसीव किया? तो आइसलैंड ये अवार्ड रिसीव किया by the Indian ambassador to Iceland ambassador B Shyam from the exploration museum in Husavik. तो वहाँ पे इन्होंने जो है बी श्याम ने इसरो की तरफ से इस अवार्ड को रिसीव किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है Sukrita Paul Kumar has won the dash edition of the Rabindranath Tagore literary prize. तो जो सुकृता पॉल कुमार है देखिए उन्होंने कौन सा प्राइज़ जीता है? रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज़। और इसका कौन सा एडिशन जीता? तो इन्होंने जीता है इसका सिक्स्थ एडिशन। और ये जो देखिए प्राइज़ है ये साहित्यिक पुरस्कार है, तो इसलिए यहाँ पे आपको इनकी बुक का नाम ज़रूर याद रखना है। तो इनकी बुक का नाम है salt and pepper selected poems. ये जो अवार्ड है देखिए जिसका नाम है रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज़, इसकी शुरुआत 2018 में की गई की गई थी यूएस बेस्ड पब्लिशर पीटर बुंदालो ने। ये अवार्ड एक प्लेटफॉर्म है world peace, literature, art, education और ह्यूमन राइट्स के लिए जो है एक प्लेटफॉर्म है ये अवार्ड। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं current affairs के। अब बात करते हैं Static GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है Montreal protocol was addressing which of the following environmental issues. So जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था वो किस पर्यावरणीय मुद्दे को संबोधित करता है? तो ये प्रोटोकॉल जो हुआ था ये हुआ था friends ozone depletion in stratosphere. तो समताप मंडल में जो ओजोन का क्षरण हो रहा था उसी इश्यूज को एड्रेस करने के लिए एक प्रोटोकॉल हुआ था जो कि था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ये प्रोटोकॉल जो है अंडर the Vienna convention तो था उसी के तहत साइन हुआ था और एक तरीके से कब हुआ था? 1987 में, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when is national endangered species day observe. तो जो राष्ट्रीय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो ये दिन मनाया जाता है ट्वेंटी फर्स्ट मई को, 21 मई को मनाया जाता है national endangered species day. Next question, which of the following pass has been created by the Indus river. इनमें से कौन सा पास है जो कि सिंधु नदी के द्वारा बनाया गया है? The right answer is Banihal pass. Banihal pass जो है क्रिएट हुआ है इंडस रिवर से। ये एक नैरो पास है जो कि दो माउंटेन के बीच, अ, है, बिटवीन टू माउंटेन के बीच है, generate by the water body. और ये लोकेटेड कहाँ पे है? पीर पंजाल रेंज ऑफ जम्मू कश्मीर में। Next question, which of the following passes link Srinagar to Leh. कौन सा दर्रा जो है श्रीनगर को लेह से जोड़ता है? तो कौन सा है फ्रेंड्स? आंसर होगा जोजिला पास।
Next question, which of the following countries are divided by the Durand line? कौन सा देश जो है वो डूरंड रेखा द्वारा विभाजित है, यानी किन दो कंट्रीज़ के बीच में डूरंड लाइन है? सही आंसर है अफगानिस्तान और पाकिस्तान। तो इनके बीच में कौन सी लाइन है? याद रखिएगा डूरंड लाइन। सो फ्रेंड्स, यहाँ हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब रिवीजन क्वेश्चंस की बात करते हैं, तो कल के क्वेश्चंस को रिवाइज करते हैं। क्वेश्चन है, who has won the women's goalkeeper of the year award in the F I H annual awards? तो अभी फ्रेंड्स बात करते हैं महिला गोलकीपर का पुरस्कार किसने जीता, तो ये जीता है किसने? सविता ने। Next question, who has been bestowed with an honorary doctorate by a leading international university? तो अभी मैंने आपको इसको रिवाइज भी करवाया था, देखिए कि डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है किसे? डॉक्टर नितिन मोहन लाल को। Next question, who has won the Sahitya Akademi award 2023 for his literary study, जिसका नाम है मलयाला नोविलिंगटे। तो इसके लिए साहित्य अकादमी अवार्ड किसने जीता है? तो ये अवार्ड जीता है ई वी रामकृष्णन ने। देखिए साहित्य अकादमी अवार्ड जो है इस बार कितनी लैंग्वेजेस में दिया गया है? 24 लैंग्वेजेस में। Next question, Quality Council of India and which state has signed the M U to transform the agriculture sector? तो इसके लिए जो है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक एम यू साइन किया है किसके साथ में? तो राइट आंसर है फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश के साथ। अगला क्वेश्चन है, कुनो फॉरेस्ट फेस्टिवल जो है ये कौन से स्टेट में मनाया गया? तो कुनो फॉरेस्ट फेस्टिवल मनाया गया है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला है स्वारवेद महामंदिर जो है अभी इसे मोदी जी ने इनॉग्रेट किया कौन सी स्टेट में? याद रखिएगा इसको इनॉग्रेशन भी पूछ सकते हैं किसने किया है, मोदी जी ने, और कौन सी स्टेट में किया है, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है, health minister of which of the following state has launched Saans campaign to tackle pneumonia. तो निमोनिया से निपटने के लिए जो सांस अभियान है इस अभियान को शुरू किया है मणिपुर गवर्नमेंट ने। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सांस जो कैंपेन है इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा, social awareness and action to neutralise pneumonia successfully. तो ये इसकी फुल फॉर्म है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मल्टीनेशनल प्रोफेशनल सर्विस कंपनी है एसेंचर, उन्होंने जो है एक जनरेटिव एआई स्टूडियो को लॉन्च किया है कौन से शहर में? तो इसे लॉन्च किया है फ्रेंड्स बेंगलुरु शहर में।
Next question, Abdel Fattah al Sisi ये इजिप्ट के तीसरी बार जो है प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं और इजिप्ट की करेंसी क्या है? तो इजिप्ट की करेंसी है, राइट आंसर है इजिप्टियन पाउंड। सो फ्रेंड्स, यहाँ हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब बात करते हैं कल के क्वेश्चंस की जो हमने टेस्ट में आप लोगों से पूछे थे। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा था कि जो श्रावणी मेला है ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज होता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है झारखंड में। और सेकंड क्वेश्चन क्या था फ्रेंड्स कि बैसाखी कहाँ, कौन से स्टेट में मनाया जाता है? Right answer is Punjab. So friends, आप सभी ने हमें दोनों क्वेश्चन के आंसर बताए हैं बिल्कुल सही। Thank you both of you, thank you everyone देखिए जिन्होंने हमें कमेंट किया है। और आज के हमने कमेंट इंक्लूड किए हैं Jinu Kumari Bahira and Liju. So thank you once again. अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है who has been elected as the new chief minister of Madhya Pradesh. तो फ्रेंड्स यहाँ पूछा है कि मध्य प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने। और दूसरा क्वेश्चन है देखिए कि अभी हाल ही में Diwali power of one award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है। तो फ्रेंड्स ये दो क्वेश्चन है आप सभी के टेस्ट के लिए, इनके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इसी के साथ कंप्लीट हो गया हमारा आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल को कुछ भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप हमें यहाँ से इजीली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो आपकी जो भी इच्छा हो आप अपने दिल से हमें कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। सो फ्रेंड्स अब मिलेंगे हम अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। आप लोग logicpathshala चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें। देखिए हम आपके लिए, आपके एग्ज़ाम के लिए बेहतरीन से बेहतरीन वीडियो आपके लिए आगे और भी लेके आएंगे। ऑल्सो हमने बहुत सारी वीडियोस ऐसी अवेलेबल कराई हैं जो कि आप हमारे चैनल पे विजिट करेंगे तो आप लोग वहाँ पे ज़रूर देखें। आप लोग Static GK की playlist और current affairs topics की playlist को फ्रेंड्स ज़रूर देखें। मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो चलिए फ्रेंड्स अब मिलेंगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्लास में। Till then bye bye, take care, have a good day. Thank you so much for watching this video.